अस्सलाम वालेकुम जी और welcome to my YouTube channel. उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की जो वीडियो है वो स्पेशली यूनिवर्सिटी कॉलेज की लड़कियों के लिए है कि वो कैसे अच्छे और Attractive लग सकते हैं विदाउट मेकअप। तो चलिए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं अपनी स्किन को प्रेप कर रही हूँ अच्छे से। मैं यूज़ कर रही हूँ विटामिन सी सीरम। आप कोई भी सीरम यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास घर में अवेलेबल है। नायासिनामाइड लगाते हैं, हाइलुरोनिक एसिड लगाते हैं, कोई भी सीरम आप यूज़ कर सकते हैं। मेरी स्किन जो है वो सुपर ड्राई है। सबसे पहले मैं ये कोशिश करूँगी कि मैं अपनी स्किन को अच्छे तरीके से मॉइस्चराइज़ कर लूँ ताकि वो ड्राई और डल ना दिखे। सो सीरम से क्या होगा कि मेरी स्किन अच्छे तरीके से मॉइस्चराइज हो जाएगी और सॉफ्ट लगेगी। उसके बाद जी मैं लगा रही हूँ मॉइस्चराइज़र। मैं यूज़ कर रही हूँ सेरावी का ये मॉइस्चराइज़र और ये काफ़ी अच्छा है, हर स्किन टाइप के लिए अच्छा है और बहुत लाइट वेट है। इसके अंदर हाइलुरोनिक एसिड है, सेरामाइड्स हैं जो कि आपकी स्किन को अच्छे तरीके से मॉइस्चराइज़ कर देगा ताकि कोई भी जो मेरे फेस का पार्ट है वो ड्राई ना रहे। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ सन ब्लॉक। मैं ये सन ब्लॉक जो है वो सेरावी का ही यूज़ कर रही हूँ और इसके अंदर भी हाइलुरोनिक एसिड है, नायासिनामाइड है। सो ये सब चीज़ें तो मैंने कर ली हैं, अपनी स्किन को अच्छे तरीके से प्रेप कर लिया है। नेक्स्ट स्टेप मैं क्या कर रही हूँ, मैं अपनी आईब्रो को नीट करने लगी हूँ। वैसे तो मैं वीकली अपने आईब्रो को नीट करती हूँ, बट यहाँ जस्ट मैं देख रही हूँ कि अगर कोई एक्स्ट्रा बाल आए हुए आईब्रो के अराउंड तो वो मैं उसको नीट कर लेती हूँ ताकि जो मेरा फेस है वो रफ ना लगे, नीट लगे। और भी आप कोशिश करें कि अगर आपके फेस पे कहीं भी बाल आ गए हैं तो आप उसको रिमूव कर दें, क्योंकि एक्स्ट्रा जो बाल होते हैं फेस पे वो बहुत बुरे लगते हैं और आपका फेस नीट नहीं लगता। सो आपका फेस जो है वो मॉइस्चराइज और नीट होना बहुत ज़रूरी है अगर आप अच्छे दिखना चाहते हैं। नेक्स्ट मैं ले रही हूँ बॉर्जिस की ये टिंटेड फाउंडेशन। सो बेसिकली ये बीबी क्रीम की तरह होती है और इसके अंदर भी एस पी एफ थर्टी है और ये आपकी स्किन को जो है वो प्रोटेक्ट करती है हीट से। और दूसरा ये कि हल्का सा फाउंडेशन का इफेक्ट भी आ जाएगा और जो मेरी स्किन है वो थोड़ी सी इवन भी लगेगी। सो अब आते हैं अपने लिप्स की तरफ। लिप्स को मॉइस्चराइज रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली सर्दियों में, ताकि वो ड्राई ना लगे। सो मैं यूज़ कर रही हूँ ये लिप बाम। ये थोड़ा टिंटेड लिप बाम है और इसका हल्का सा पिंक इफेक्ट आता है, जिससे ये होगा कि अगर आप लिपस्टिक नहीं लगा रहे तो आपके जो लिप्स पे हल्का सा पिंक टिंट आ जाएगा जो कि अच्छा लगेगा और आपका फेस जो है वो डल नहीं लगेगा। यही लिप बाम मैं टिंट की तरह यूज़ करूँगी अपने फेस पे और मैं इसको अपने चीक्स और आईज़ पे भी लगा लूँगी ताकि जो मेरा फेस है वो डल ना लगे और हल्का सा पिंक ग्लो आ जाए मेरे फेस पे। सो नेक्स्ट मैं लगा रही हूँ अपनी आई लैशेज़ पे वैसलीन। वैसलीन से क्या होगा कि वो थोड़ी सी स्टिकी होती है तो इससे मेरी आई लैशेज़ थोड़ी सी उठी हुई लगेंगी। और साथ में मैं लगा रही हूँ मस्कारा। मस्कारा सिर्फ मैं टिप्स पे लगा रही हूँ अपनी आई लैशेज़ के कि हल्की सी जो वो उठी हैं वैसलीन लगाने से वो मेंटेन रहे वो वैसे ही रहें पूरा दिन। हल्का सा भी मस्कारा आप अगर अपने फेस पे लगा लेते हो तो इससे क्या होगा कि आपका फेस एकदम उठ जाता है और प्यारा लगने लग जाता है और आपका फेस जो है वो नीट लगने लग जाता है। अब आती है बारी अपनी नेल्स की। अगर आप बड़े नेल्स रख रहे हैं तो उनको साफ़ रखना बहुत इंपॉर्टेंट है और वैसे भी मोस्टली लोग जो है वो आपके हाथ पहले नोटिस करते हैं। सो आप कोशिश करें कि अपने नेल को फाइल करके रखें और कोई भी शेप आपको पसंद है, स्क्वेयर, राउंड, वो आप बना के रखें और उसको मेंटेन रखें उस शेप को। साथ आप कोई भी नेल पेंट लगा सकते हैं। मुझे ज़्यादा पसंद रेड कलर है या नूड कलर ज़्यादा पसंद आते हैं। अगर आप कॉलेज में जाते हैं और आपको अलाउड नहीं है नेल पॉलिश लगाना तो आप नेल शाइनर ले सकते हैं। नेल शाइनर जिसके अंदर विटामिन सी भी है, जिससे आपके नेल में शाइन आ जाएगा और बहुत ज़्यादा नीट और प्यारे लगेंगे। तो नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ परफ्यूम, क्योंकि आप अच्छे और Attractive तभी लगते हैं जब आप अच्छा स्मेल कर रहे हो, तो इसके लिए आपको ज़रूरत है एक अच्छे से परफ्यूम की। अब आप अपने ड्रेस के साथ कोई भी ज्वेलरी ऐड कर सकते हैं जिससे आप Attractive लगें। आप रिंग पहन सकते हैं, आप इयरिंग पहन सकते हैं, कोई भी जो भी आपके सूट के साथ मैच कर रही हो, ड्रेस के साथ मैच कर रही हो, उस तरह की आप इयरिंग्स या नेकलेसेस वगैरह पहन सकते हैं। जो वैसलीन मैंने आई लैशेज़ पे लगाई थी वही मैं अपने आईब्रोज़ पे भी लगा रही हूँ ताकि वो भी नीट लगें। स्टिकी होने की वजह से थोड़ी सी ये सेट भी हो जाएगी वैसलीन से ही और नीट लगेगा आपका फेस। अगर आप नेचुरल जाना चाह रहे हैं, कोई मेकअप नहीं कर रहे, तो आप अपने बालों के साथ भी यही प्रेफर करेंगे कि आप स्ट्रेट ना करें, कर्ल ना करें और हीट ना दें बालों को। सो इसके लिए मैं क्या करती हूँ कि मैं कोई भी इजी सा हेयर स्टाइल बना लेती हूँ जो मुझे ईजी लगता है। इसके साथ मैं ऊंची पोनी भी बना सकती थी, बट मुझे ये वाला ज़्यादा स्टाइल अपने आप पे, अपने फेस पे ज़्यादा अच्छा लगता है, ज़्यादा क्यूट लगता है। तो मैं इस तरह का एक क्यूट सा ट्विस्ट वाला स्टाइल बना लूँगी, जिससे क्या होगा कि मुझे अपने बालों को हीट देने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और मैं अच्छी भी लगूँगी और नीट भी लगूँगी। सो जी अब मैं रेडी हो चुकी हूँ और आप देख सकते हैं कि सिंपल अपने फेस को मॉइस्चराइज़ करने से और हेयर स्टाइल बनाने से कितना बिग चेंज आता है और आप कितने नीट और कितने प्यारे लगते हो, नेचुरल लगते हो। सिर्फ आपने अच्छे तरीके से अपने फेस को प्रेप करना है। ये थी आज की वीडियो, I hope आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें।